नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब का डेली निफ्टी अनालिसिस पर आज की वीडियो में हम देखेंगे इलेट वेव अनालिसिस निफ्टी का 15 सप्टेमर के लिए एस वेल एस शॉट टम के टार्गेट्स क्या हो सकते हैं निफ्टी के लिए तो चलिए शुरू करते हैं स्टार्ट करते हैं लेफ्ट साइड के चार्ट से यहाँ पर मीडियम टम आउटलूक, शॉट टम आउटलूक हम कह सकते हैं निफ्टी का आज हम देखने वाले हैं तो थोड़ा सा एटेंशन चाहूंगा आज के वीडियो में आप सब का लेफ्ट साइड के चार्ट में आजाईए वहाँ पर 6 से 2,6 से जो यहाँ पर एक जो वेव स्टार्ट हुआ है उसको हम यहाँ से देखते हैं वेव 1 और वेव 2 कंप्लिट हो चुका है वेव 3 का जो मिनिमुम प्रोजेक्शन रहता है 100% वो यहाँ पर अल्लेडी अचीव हो चुका है 100% प्रोजेक्शन आ रहा है 10,037 पर वो अल्लेडी अचीव हो चुका है और यह जो वेव 3 है 7,894 से लेकर 10,138 को उसको हम यहाँ पे दूसरे चार्ट में नस्दी किसे थोड़ा सा देखने की कोशिश करते हैं तो उसके अंदर यहाँ पे अगर हम इंटरनल वेव देखे तो वेव 1,2 कतम हो चुके हैं वेव 3 जो है वो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दो ओप्शन दिखा रहा हूँ ध्यान से समझने के कोशिश कीजिएगा यहाँ पे मान लीजिए अगर यहाँ पे वेव 3 पूरा हुआ है तो यहाँ पे जो है यह जो करेक्शन है वेव 4 का वो हो रहा है सिर्फ 18% तो 18% करेक्शन हो रहा है लेकिन उसके एक दूसरे एंगल से अगर हम देखे तो जो यहाँ पे 9448 से जो यह इंपल्स यहाँ पे पूरा हुआ है 10138 पे वो exactly यह जो है वेव 3 सोरी यह 7894 से लेके वेव 3 का यह जो है पूरा exactly 38% जो है वो project हुआ है तो वो वेव 5 का जो है वो हम projection minimum मान के चले तो यहाँ पे दोस्तो जो पूरा वेव 3 जो है 1, 2, 3, 4 और 5 यहाँ पे जो यह बड़ा सा वेव 3 है वो पूरा हो चुका ऐसा हम मान सकते है 10138 पे अगर यहाँ पे 3, 4 और 5 मान ले तो उसका reason सिर्फ यही है यहाँ पे जो है 38% exactly यह project हुआ है जो पूरा वेव 3 है उसके हिसाब से अगर हम देखे और दूसरा एंगल अगर हम देखे तो यह जो पूरा वेव 3 है उस पूरे वेव 3 में पहली यहाँ पे 23% से ज्यादा रेट्रेस हुआ है यहाँ पे यह वेव तो अगर हम यह भी मान सकते है कि यहाँ पे अगर यह जो इंटरनल वेव 3 है वो पूरा शायद हो सकता है तो यह जो वेव 4 जो है या तो यहाँ पे पूरा हो चुका है मान लिजे 23% से ज्यादा रेट्रेस हो चुका है अल्मोस 23% से थोड़ा सा ज्यादा तो अगर हम यहाँ पे वेव 4 को अगर हम पूरा मान ले इंटरनल वेव 4 वेव 3 का जो यह जो वेव 3 जो है पूरा उसका इंटरनल वेव 4 अगर हम यहाँ पे पूरा मान ले तो यहाँ से minimum target जो है वो nifty का 38% wave 5 के लिए हो जाता है minimum projection जो आ रहा है 10539 पर तो यह minimum target हो जाएगा अगर यहाँ पे wave 4 पूरा हुआ है तो और मान लिजिए अगर यहाँ पे जो है यह wave 4 पूरा नहीं हुआ है और यह correction wave 4 का अभी भी चल रहा है यह correction अभी भी चल रहा है तो यहाँ पे जो है projection हमने already दिये हुए 23% 9722 जो already हो चुका है या तो फिर 38% जो आ रहा है 9450 पे आ रहा है तो यहाँ पे आके निफ्टी यहाँ पे wave 4 फिर से फूरा हो सकता है अगर यहाँ पे यह correction अभी भी चालू है तो फिर यहाँ से फिर से हम wave 5 का projection देख सकते हैं और पहला वाला option अगर हम देखे कि जो यह wave 3 है बड़ा wave 3 1, 2, 3, 4 और 5 यहाँ पे अगर पूरा हो चुका है तो यहाँ पे left side में आ जाईए यह पूरा wave 3 अगर यह यहाँ पे पूरा हो चुका है और wave 4 जो correction या तो फिर पूरा हो चुका है या तो फिर अभी बाकी है तो इ 9, 6, 2, 2 से लेके 9, 2, 8, 5 के बीच में तो यह अभी 9, 6, 8, 6 से अभी 23% retrace नहीं हुआ है 23% आ रहा है 9, 6, 2, 2 पर तो यहाँ पे यह wave 4 पूरा हो सकता है या तो फिर अगर यह पूरा हो चुका है तो यहाँ पे जो है wave 3 जो है वो extended नहीं है 100% 161% से ज्यादा अगर है तो हम wave 3 को extended मानते है तो यहाँ पे जो है wave 3 जो है वो extended नहीं है तो wave 5 जो है वो extended होगा तो minimum projection wave 5 का आ जाएगा वहाँ फे 11706 का अगर यहाँ पे wave 4 जब पूरा हो चुका है तो वरना यह यहाँ पे wave 4 का जो correction है वो अभी चल रहा होगा तो यह जो है वो minimum हम रिट्रेस्मेंट लेवल हो जाते है वेव 4 के लिए तो यह जो है यह शॉट्ट टम आउटलूक हम देख सकते हैं जो भी है अब भी हम क्या करते हैं यहां से जो भी चल रहा है वो हम दूसरे चार्ट में देखने के कोशिश करते हैं यह जो 9 6 8 6 से इस चार्ट में अगर आप देखे यहां से यहां से जो यह वेव स्टार्ट हुआ उसमें हमें सबसे ज्यादा कन्फुजन रहा है अब तक तो उस के चार्ट को हम देखते हैं यहां से दोस्तों मैंने बहुत ज्यादा काउंटिंग नहीं किया इस वेव में और कंक्लुजन भी नहीं किया है अभी तक इस वेव का लेकिन अगर हम इस वेव के इंटर्नल काउंट को देखे तो फिबोना की जो सीरीज फिबोना की रेश्यो के इसाब से मैंने इस से समझने की कोशिश करते हैं, यहां से wave 1 और A पूरा हो चुका है, यहां पे wave 2 और B, यहां से दोस्तों confusion जो है, वो शुरू हो रहा है, तो maximum मुझे जो सही लग रहा था, रूल के हिसाब से, उस हिसाब से मैंने यहां पे count देने की कोशिश की है, यहां पे wave 1 और यह जो है wave 2 पूरा हो सकता है यहां पे, या तो फिर यह A और यह B है, यहां पे इसलिए मैंने एक ही option दिया है, ताकि ज्यादा confusion ना हो, 1 और 2, फिर यहां से wave 3 का wave 1, क्योंकि यहां पे यह पूरा 100% नहीं हुआ है, तो यहां पे हम internal wave 3 का, हम internal wave 1 मान लेते हैं, और यह wave 2, और यहां प उसके हिसाब से मैंने यहां पे डाले, तो यहां पे मुझे यह ABC wave दिख रहा है, उसको मैंने एक बड़ा सा A मान लिया है, और यह दूसरा ABC, उसको मैंने मान लिया है, और यहां से एक impulse स्टार्ट हो रहा है, तो इसका C भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो यह जो wave count है, जो 9686 से जो स्टार्ट हो रहा है, वो मुझे समझने में थोड़ी सी ज्यादा मुश्किल हो रही है, और फिर भी मैंने अपने हिसाब से ये काउंटिंग करने की कोशिश की है, इस चार्ट को आप ध्यान से देखिएगा, इस काउंटिंग को भी देखिए, और आपको कुछ आ है रहा, 10131 का, वहाँ से अगर हम रिट्रेस्मेंट लेवर देखे, तो 23% का आ रहा है, 10081 और 38% आ रहा है, 10048, तो यहाँ पे हम अगर निफ्टी को बाई करना चाहते हैं, तो स्टॉप लोस यहाँ पे हम थोड़ा सा नीचे सेट कर सकते हैं, 10044 पे या तो फिर 10042 पे, नेक जो लेटेस्ट वेव जो है, उसकी मुवमेट देखने कोशिश करते हैं, तो यह जो है निफ्टी का 5 मिनिट का जो चार्ट अगर हम देखे, तो यहाँ पे 10064 पे वेव 1 और वेव A कंप्रीट हो चुका है, वेव 2 और B कंप्रीट हो रहा है, यहाँ पे 10126 पे, अगर यह प C का जो प्रोजेक्शन है, वो यहाँ पे 100% आ रहा है, 10059 और 123% आ रहा है, 10044 पे, तो यह जो मिनिमुम टार्गेट हो जाएगा यहाँ पे वेव C के लिए, तो उसके नीचे, यहाँ से नीचे की तरफ निफ्टी आ सकता है, तो इंटरनल काउट अगर हम वेव C के अगर हम तो यहाँ पे वेव 1 और वेव 2 जो है, यहाँ पे एर्गिलर करेक्शन, फिर वेव 3 और यह जो है, फिर से यहाँ पे एर्गिलर करेक्शन, वेव 4 पूरा होता हमें दिख रहा है, 10103 पर, तो यहाँ से अगर हम वेव 4 के मिनिमुम ट्रोजेक्शन देखे, मिनिमुम टार् रहा है तो उसके नीचे यहां पर पूरा हो सकता है वेव सी तो उसके हिसाब से अगर हम देखे तो वेव 5 यहां पर डेफिनेटली extended होगा अगर यह वेव 4 यहां पर पूरा हुआ है तो यहां पर वेव 5 जो है वो extended zone में यहां इस range में खत्म होगा 100% और 123% की range में और extended वेव 5 जो है वो उसी तेजी के साथ फिर से retrace होता है तो उसका मतलब अगर यह वेव C है तो यहां से वेव 5 पूरा होने के बाद बहुत ही तेजी से फिर से यहां पर 10103 पर फिर से एक impulse wave आने की संभावना यहां पर हो सकती है लेकिन अगर यह wave ABC नहीं है यह corrective wave नहीं है तो यह अगर 1, 2 और 3 अगर जो है तो मेरे ख्याल से निफ्टी जो है वो gap down opening हो सकता है उसमें यहां से लगपग 10070 के नीचे से ही निफ्टी open हो सकता है और उसके बाद तेजी के साथ नीचे की तरफ जा सकता है तो यहां पर अगर हम अगर आप buying करना चाहते है तो stop loss जो है 123% आ रहा है वेव C का 10044 पे और आगे का चार्ट में भी हमने देखा था 38% 10048 पे आ रहा है इसलिए मैंने बोला था कि stop loss अगर आप निफ्टी buy करना चाहते हैं तो stop loss यहां पर 10044 या 42 के आजुबाजु का रखके निफ्टी को buy कर सकते हैं तो बस आज के वीडियो में इतना ही आज के वीडियो को ध्यान से देखने के लिए समझने के लिए patience के साथ यह आज का वीडियो थोड़ा सा मेरे ख्याल से लंबा हो चुका है क्योंकि समझने की हमें ज़रूरत थी इस short term पूरे view को निफ्टी के तो बहुत बहुत शुक्र अगर आपने इस चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा मैं वादा करता हूँ आपको और इस वीडियो को शेर कीजिए बहुत-बहुत शुक्रिया धन्यवाद